साथियों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं भारत का मूल निवासी कौन है। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में कि भारत का मूल निवासी कौन है। विज्ञान कहता है कि धरती पर जीवन की उत्पत्ति 60 करोड़ वर्ष पूर्व हुई एवं महाद्वीपों का सरकना 20 करोड़ वर्ष पूर्व प्रारंभ हुआ, जिससे पाँच महाद्वीपों की उत्पत्ति हुई। स्तनधारी जीवों का विकास 14 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ। मानव का प्रकार होमिनिड 2.6 करोड़ वर्ष पूर्व आया, लेकिन आधुनिक मानव 2 लाख वर्ष पूर्व अस्तित्व में आया। पिछले पचास हजार वर्षों में मानव समस्त विश्व में जाकर बस गया। विज्ञान कहता है कि मानव ने जो यह अभूतपूर्व प्रगति की है वह 200 से 400 पीढ़ियों के दौरान हुई है। उससे पूर्व मानव पशुओं के समान जीवन व्यतीत करते थे। प्रत्येक देश का नागरिक खुद को वहाँ का मूल निवासी मानता है। जैसे अमेरिका वासी खुद को मूल निवासी मानता है, लेकिन वहाँ की रेड इंडियन जाति के लोग कहते हैं कि यह गोरे और काले लोग बाहर से आकर यहाँ बसे हैं। इसी तरह यूरोपवासी का एक वर्ग खुद को आर्य मानता है। अधिकतर इतिहासकार मानते हैं कि आर्य मध्य एशिया के मूल निवासी थे। अब आओ हम इतिहास और विज्ञान की नज़रों से जानते हैं कि भारत का मूल निवासी कौन है।
अंग्रेजी का नेटिव शब्द मूल निवासियों के लिए प्रयुक्त होता है। अंग्रेजी के ट्राइबल शब्द का अर्थ मूल निवासी नहीं होता है। ट्राइबल्स का अर्थ होता है जनजातीय। 9 अगस्त को विश्व जनजातीय दिवस मनाया जाता है। विश्व जनजातीय दिवस अर्थात विश्व की सभी जनजातियों का दिवस।
किसी जाति, धर्म, समाज, राष्ट्र, महान व्यक्ति के ज्ञान का अपनी आँखों पर चश्मा लगाकर उक्त बातों को मानना या जानना मतांधता और अंधविश्वास ही माना जाएगा। दरअसल यह मतांधता धर्म और राजनीति के स्वार्थ के कारण भी उपजती है। भारत में जातिगत विभाजन एक चुनावी खेल भी है, जिसके चलते देश का सामाजिक तनावना ही नहीं टूटा बल्कि लोगों के बीच नफरत भी काफी हद तक बढ़ गई है। यह हमारी इतिहास की भ्रमित समझ और शिक्षा का ही परिणाम है। यदि हम मूल निवासी की बात करते तो धरती के सभी मनुष्य अफ्रीकन या दक्षिण भारतीय हैं।
पैंतीस हजार वर्ष पूर्व मानव अख मानव अफ्रीका से निकलकर मध्य एशिया और यूरोप में जाकर बसा। यूरोप से पहले यूरोप से होता हुआ मनुष्य चीन पहुँचा और वहाँ से वह पुनः भारत के पूर्वोत्तर हिस्सों में दाखिल होते हुए पुनः दक्षिण भारत पहुँच गया। वैज्ञानिकों की माने तो इससे पहले लगभग उन्नीस करोड़ साल पहले सभी द्वीप राष्ट्र एक थे और चारों ओर समुद्र था। यूरोप, अफ्रीका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका सभी एक दूसरे से जुड़े हुए थे, अर्थात धरती का सिर्फ़ एक टुकड़ा ही समु समुद्र से उभरा हुआ था। इस इकट्ठे द्वीप के चारों ओर समुद्र था और इसे वैज्ञानिकों ने नाम दिया एंजिया। समझ सकते हैं कि प्रारंभिक मानव पहले एक ही स्थान पर रहता था, वहीं से वह संपूर्ण विश्व में समय काल और परिस्थिति के अनुसार बसता गया। विश्व भर में जनजातियों के नाक नक्श आदि में समानता इसलिए पाई जाती है क्योंकि उन्होंने निष्क्रमण के बाद भी अपनी जातिगत शुद्धता को बरकरार रखा और जिन आदिवासी या जनजातियों के लोग ने अपने भूमि और जंगल को छोड़कर अन्य जगह पर निष्क्रमण करते हुए इस शुद्धता को छोड़कर संबंध बनाए, उनमें बदलाव आता गया। यह बदलाव वातावरण और जीवन जीने के संघर्ष से भी आया। खैर, अब हम बात करते हैं भारत के मूल निवासियों की। वेदों में ऐसा कोई प्रमाण नहीं है जो आर्यों, दासों, दस्युओं और नस्लीय भेद को प्रदर्शित करता हो। वैज्ञानिक अध्ययनों, वेद शास्त्रों, शिलालेखों, जीवाश्मों, श्रुतियों, पृथ्वी की संरचनात्मक विज्ञान, जेनेटिक अध्ययन और डीएनए के संबंधों आदि के आधार पर यह तथ्य सामने आता है कि धरती पर प्रथम जीव की उत्पत्ति गोंडवाना लैंड पर हुई थी, जिसे तब पेंजिया कहा जाता था और जो गोंडवाना और लारेशिया को मिलाकर बना था। गोंडवाना लैंड के अमेरिका, अफ्रीका, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया एवं भारतीय प्रायद्वीप में विखंडन के पश्चात यहाँ के निवासी अपने अपने क्षेत्र में बट गए। जीवन का विकास सर्वप्रथम भारतीय दक्षिणी प्रायद्वीप में नर्मदा तट पर हुआ था, जो नवीनतम शोधानुसार विश्व की सर्वप्रथम नदी मानी गई है। यहाँ बड़ी मात्रा में डायनासोर के अंडे और जीवाश्म प्राप्त हुए हैं। भारत के सबसे पुरातन आदिवासी गोंडवाना प्रदेश के गोंड कोरकू समाज की प्राचीन कथाओं में यह तथ्य कई बार आता है।
तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक के लिए bye bye, tata and see you, take care all.